नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबको अपने आपके यूट्यूब चैनल में। दोस्तों क्या है ना कि आप सबको पता होगा कि आप सबके लिए बिहार पुलिस की तैयारी बेहतर हो सके, इसके लिए टेस्ट पेपर की हम जो है सीरीज चला रहे हैं और ये आपका टेस्ट पेपर 14 है। इस टेस्ट पेपर में लगभग आपका उनचालीस से चालीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, है ना। तो चलिए बिना देर किए वीडियो की जो है शुरुआत करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये लीजिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन के ऊपर लगा चुके। पहला क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है देखिए ध्यान से कि शुष्क सेल क्या है। शुष्क सेल जो है वो प्राथमिक सेल है, चतुर्थ सेल है, द्वितीय सेल है या कोई नहीं है। तो जो शुष्क सेल होगा ना दोस्तों, ये आपका प्राथमिक क्षेत्र में आ जाता है, प्राथमिक सेल होता है, प्राइमरी सेल, ठीक है। दूसरी अगर बात करें कि प्रकाश की गति न्यूनतम होगी, सबसे कम गति किस में होगा, तो देखिए हवा या निर्वात में सबसे अधिक होगा। अगर अधिक पूछे तो डी ऑप्शन हो जाता सही, लेकिन सबसे कम बात कर रहा ना, सबसे कम किस में होगा, तो ये आपका हो जाएगा किस में, कांच में। कांच में सबसे कम प्रकाश की चाल होती है, ठीक है। आप सबको कमेंट में बताना है कि कांच में प्रकाश की चाल जो है कितना होता है। कमेंट करेंगे बेहतर होगा, आपकी तैयारी और अच्छे से रिवाइज होते चला जाएगा। अगर अगर जो तीसरी क्वेश्चन की बात करें कि तड़ित चालक बनाए जाते हैं, तो जो तड़ित चालक होगा ना दोस्तों, ये बनेगा आपका तांबा से। तड़ित चालक किससे, तांबा से बनाया जाता है। किस यंत्र का काम जो है, किस यंत्र का काम है डायनेमो का उल्टा होता है, यानी डायनेमो क्या करता है, काइनेटिक एनर्जी को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, तो उसका अपोजिट कौन है, तो उसका अपोजिट जो है मोटर होता है, मोटर, है ना, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आइए, अगर हम पांचवें क्वेश्चन की बात करें कि चुंबकीय क्षेत्र मापा जा सकता है, देखिए हाइड्रोमीटर, ये जो ऑप्शन है हाइड्रोमीटर, इससे क्या मापा जाता है, तो ये वायुमंडलीय दाब मापा जाता है, नहीं माफ करना, वायुमंडलीय दाब आपका बैरोमीटर से मापा जाता है, है ना, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि किसका, क्षेत्रीय का, चुंबकीय क्षेत्र का, तो आपका फ्लक्सोमीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आइए छठे क्वेश्चन पर कि नीति और नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण कितना होता है। नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का अगर आप सबसे कोण पूछे तब क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर, तो इसका राइट हो जाएगा zero degree, option A correct होगा, ठीक है, जीरो डिग्री पर लगाना। उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नाम नयन नमन कोण कितना होता है। उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नमन कोण की अगर बात करें तो वो जो है कितना होगा, उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नमन कोण का मान आपका होता है नब्बे डिग्री, ठीक है। स्कूटर के आविष्कारक कौन थे, स्कूटर, स्कूटर के आविष्कारक जो हैं वो कौन थे, तो ब्रैडशॉ। कौन थे, ब्रैडशॉ स्कूटर के आविष्कारक हैं, ब्रैडशॉ।
कॉस्मिक किरणों की खोज किसने किया था? कॉस्मिक, कॉस्मिक किरणों की खोज जो है किसने किया था? कॉस्मिक किरणों की खोज की बात करें तो आपका विक्टर हेस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, विक्टर हेस। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चनों के जवाब आप सब दे रहे हो। और नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जा उत्पादन होती है। नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा के जो उत्पादन होगा वो कैसा होगा? तो वो नियंत्रित विखंडन होता है, है ना, उसको जो है नियंत्रित किया जा सकता है। नाभिकीय रिएक्टर में ऊर्जा का उत्पादन होगा और नियंत्रित विखंडन द्वारा होगा। कोबाल्ट 60 उत्सर्जित करता है। कोबाल्ट जो 60 है वो इसमें क्या उत्सर्जित करेगा? ठीक है, तो 11 नंबर के राइट आंसर आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा कि कोबाल्ट 60 जो है गामा किरणें उत्सर्जित करता है। कौन सी किरणें? गामा किरणें उत्सर्जित करेगा, है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन साथियों ये है कि पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन की जो खोज था वो किसने किए थे? पॉजिट्रॉन की खोज किसने? एडरसन ने। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाती है। ठीक है, एडरसन किए थे। अगर तेरहवें नंबर देखा जाए कि सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघटय होता है। सामान्य शुष्क सेल जो है उसमें विद्युत अपघटय किससे होता है? तो अमोनिया क्लोराइड के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, अमोनिया क्लोराइड के द्वारा। देखिए अतिचालक का लक्षण क्या होता है? अतिचालक, अतिचालक का लक्षण क्या होगा? तो अतिचालक मतलब बहुत चालकता है ना, उच्च पारगम्यता, जिससे हो करके विद्युत करंट ज़्यादा पास हो थ्रो हो, उसको उच्च पारगम्यता या अतिचालक हम कह सकते हैं, है ना। आइए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो चौदह क्वेश्चन के बाद आपकी नंबर जो आती है पंद्रहवें नंबर की, कहाँ गया ये रहा पंद्रहवें नंबर। ठीक है, देखिए यहाँ पे कि ठोस कपूर जो है, ठोस कपूर से कपूर बाष्प बनने की प्रक्रिया क्या कहेंगे? देखिए कोई भी चीज़ का जो है ठोस से बाष्प बन जाए तो उसको हम लोग एक ही चीज़ कहते हैं और वो है आपका क्या कहेंगे? ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन कहते हैं, है ना। हिमकरण क्या होता है? जहाँ पे कोई चीज़ जम जाता है। बाष्पीकरण जहाँ से बॉयल होना, बाष्प निकलना शुरू होता है। और पिघलना मतलब मेल्टिंग पॉइंट होता है। वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित है। आर्किमिडीज का किस देश से संबंधित है? तो आर्किमिडीज आपको बहुत ही अच्छे से पता होगा कि ग्रीस, ग्रीस वैज्ञानिक थे। आर्किमिडीज कहाँ से थे? ग्रीस वैज्ञानिक। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पर। सत्रहवें नंबर की है कि वह यूरेनियम जिससे निम्न समस्थानिक की समृद्धता है, वह यूरेनियम जिससे निम्न समस्थानिक की समृद्धता है वो कौन सा यूरेनियम होगा? तो 235 है, 235 यूरेनियम। ठीक है, आइए अगला कि ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? दोस्तों ब्रह्मांड में, ब्रह्मांड में पूछ रहा है, भूपट्टी में अगर पूछता तो सर्वाधिक आपका ऑक्सीजन हो जाता। भूपट्टी में ऑक्सीजन जो है 46.60% पाया जाता है, लेकिन ये ब्रह्मांड की बात कर रहा है तो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा जो है आपका हाइड्रोजन एच टू गैस लगभग 71% पाया जाता है। क्या बोले कि ब्रह्मांड में हाइड्रोजन जो गैस है वो लगभग 71% पाया जाता है, सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन पर कि चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के कोण को क्या कहते हैं? चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच के क्षेत्र के अगर आपसे पूछ लिया जाए क्वेश्चन तो उसको कहेंगे चुंबकीय दिक्पात, चुंबकीय दिक्पात कहेंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। 20 नंबर की क्वेश्चन है, 20वें नंबर की क्वेश्चन है, 20 नंबर की नहीं है, 20वें नंबर की। सबसे अधिक भेदन क्षमता किसकी होगी? तो देखिए सबसे अधिक भेदन क्षमता उसका होगा जिसका जो किरणें होगा क्या होगा, उदासीन होगा। तो उदासीन किरणें सिर्फ गामा किरणें का होता है, तो ऑप्शन नंबर 20 का सी करेक्ट हो जाएगा। अल्फा किरणें की क्या है, ये पॉजिटिव किरणें होती है, बीटा निगेटिव होती है, और जो गामा है वो कैसा होती है, तो गामा जो किरणें है उदासीन किरणें होती है, इस वजह से इसका जो भेदन क्षमता है वो बढ़ जाती है। अगला क्वेश्चन है कि यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि क्या होता? देखिए अगर पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो जो दिन की अवधि है वो कम हो जाता, दिन की अवधि कम हो जाता, बहुत कम हो जाता। ठीक है, और यदि किसी दर्पण को थीटा कोण से घुमा दिया जाए तो परिवर्तित किरण का घूर्णन क्या होगा? यदि किसी दर्पण को थीटा कोण से घुमा दिया जाए तो इसकी घूर्णन क्या हो जाएगा? तो घूर्णन जो इसकी होगा ना दोस्तों वो दो डिग्री हो जाएगा, यानी मतलब दो थीटा हो जाएगा। ठीक है, कितना? दो थीटा, दो थीटा हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, तेईसवें नंबर की। फटाफट रिवाज आप सबको बहुत अच्छे से चल रही होगी। विद्युत धारा का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? तो विद्युत के धारा पता लगाने के लिए किस आ, उपकरण का उपयोग आप लोग करोगे तो हो जाएगा आपका तेईस नंबर की, है ना, कि विद्युत धारा का पता लगाने के लिए विद्युत धारा, देखिए विद्युत धारा के ऐसा ही मात्रक तो एम्पियर होता है, एमीटर से क्या किया जाता है, विद्युत धारा करंट की माप किया जाता है, विद्युत धारा का पता किससे लगेगा, तो इसमें से कोई ना हो जाएगा, है ना दोस्तों। विद्युत धारा के पता तो किसी से नहीं लगाया जाता है।
है ना, तो इसमें से कोई नहीं हो जाएगा। देखिए एमीटर से विद्युत धारा की माप की जाती है, पता थोड़ा ना लगाया जाता है। एम्पियर से पता थोड़े ना लगाया जाता है विद्युत धारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो उसके लिए तो हम लोग टेस्टर वगैरह का यूज करते हैं। एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है, एक एंगस्ट्रॉम किसके बराबर हो जाएगा, टेन टू द पावर आप ten to the power minus ten के बराबर होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। पच्चीसवें नंबर की क्वेश्चन है कि निम्न में से किस रंग का अपवर्तनांक जो है सबसे अधिक होगा। तो अपवर्तनांक पूछे तो सबसे अधिक आपका बैंगनी रंग के हो जाती है, है ना, बैंगनी रंग के अपवर्तनांक जो है सबसे अधिक होता है। सबसे कम अपवर्तनांक पूछता तो लाल लगाते, और सबसे ज़्यादा तरंग दैर्ध्य पूछता तो भी लाल ही लगाते। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? इसमें से चार ऑप्शन में से ऐसे कौन सा ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जिसमें ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक हो सक चालक हो सकता है? जल तो होता नहीं है ना, जल तो होगा नहीं, एल्कोहल और ईथर ये सब लिक्विड फॉर्म में ही आ जाता है, तो पारा आपका सबसे अधिक हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, पारा। सत्ताईसवें नंबर की है कि खाना पकाने वाले बर्तन होना चाहिए निम्न विशिष्ट ऊष्मा तथा निम्न चालक का, उच्च विशिष्ट ऊष्मा तथा उच्च चालकता का। तो यहाँ पे जो है ये भी नहीं होगा। आगे ऑप्शन पर नजर डालते हैं और ऑप्शन होगा आगे, ये रहा ऑप्शन है कि इसका राइट जवाब हो जाएगा उच्च विशिष्ट ऊष्मा तथा निम्न चालकता, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है, किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक जो है वो हमेशा और हमेशा ऋणात्मक ही होता है, ऋणात्मक होता है। ठीक है, पृथ्वी का द्रव्यमान कितना होता है? पृथ्वी का द्रव्यमान आपसे पूछा जाए पेपर में तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आती है दोस्तों। इसका जवाब six into ten to the power twenty four kilogram हो जाएगा, six into ten to the power twenty four kilogram. भू अस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? भू अस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल आपका चौबीस घंटे का होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। लिफ्ट की खोज किसने किया था? लिफ्ट, लिफ्ट का खोज किसने किया था? ओटिस ने, ओटिस, ओटिस ने लिफ्ट का खोज किया था। उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा कौन सी होती है? उड़ता हुआ हेलीकॉप्टर में जो है कौन सा ऊर्जा हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों। उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों आपको देखने को मिल जाती है। ट्वेंटी थ्री नंबर की क्वेश्चन है कि किस ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर पर सेकंड होता है? किस ताप पर, किस टेम्परेचर पर? देखिए ध्वनि का वेग तो इतना होता है, आप सबको पता है 332 मीटर पर सेकंड, पर वो किस टेम्परेचर पर होता है? बहुत इंपॉर्टेंट, जीरो डिग्री टेम्परेचर पर।
ध्वनि का जो वेग होगा इतना हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं कि पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? तो घट जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी तल से ऊपर जाइए या नीचे जाए जो आ, क्या होगा, गुरुत्वीय त्वरण यानी कि स्मॉल जी का जो मान होगा वो क्या होता है, घट जाता है। और ध्रुव पर इसका स्मॉल जो है जो मान होता है वो बढ़ जाता है। और जी का वैल्यू क्या होता है, तो आप कहोगे कि 9.8 मीटर पर सेकेंड। पैंतीस क्वेश्चन पर आते हैं कि जब बर्फ पिघलती है तो उसका आयतन क्या होता है, बढ़ता है, आयतन घटता है, अपरिवर्तित रहेगा। तो देखिए जब बर्फ पिघलेगा ना तो उसका आयतन भी जो क्या हो जाएगा, आयतन घट जाएगा। बर्फ पिघलेगा तो आयतन घटता है, पानी जब जमता है तो आयतन बढ़ता है और जब पिघलता है तो घटता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई किसका है बताइए। तो इलेक्ट्रॉन इकाई जो इकाई है आपका ऊर्जा के हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ऊर्जा का इकाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट को मापा जाता है, बोला जाता है। दाब बढ़ने पर जल का क्वथनांक, दाब बढ़ाने पर जल का जो क्वथनांक होगा वो बढ़ जाएगा। दाब बढ़ाओगे तो जल का क्वथनांक भी आपका बढ़ जाएगा। अड़तीस नंबर कि वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं, वेंचुरी मीटर, तो वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं जल के प्रवाह की दर को, जल के प्रवाह की दर को किसे, वेंचुरी मीटर से जांच करते हैं। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का दोस्तों, एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें अस्थिर व्यक्ति का भार क्या होगा? जब ऊपर जाएगा तो उसमें अस्थिर व्यक्ति का भार क्या होगा, बड़ा दिखाई देगा, क्या कोई अपरिवर्तित नहीं होगा। जब एक समान वेग से ऊपर जाएगा तो उसका भार जो है कोई अपरिवर्तित नहीं होगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे और एक नई नई शानदार वीडियो में। धन्यवाद।